चलिए आज आपको सिखाते हैं कि अगर share market के अंदर कोई lottery टिकट है तो वो lottery टिकट स्ट्रैटेजी कौन सी है। आप कहोगे sir lottery ticket, lottery ticket ऐसे ही होता है ना कि हम बहुत छोटा सा प्राइस देते हैं और उससे हमें जैकपॉट मिल सकता है। तो अगर आपको लग रहा है कि आपको मार्केट से जैकपॉट कमाना है तो आप long strangle को यूज कर सकते हो। देखो मार्केट को लेकर ना, जैसे हमने लास्ट स्ट्रेटेजी में बात करी थी, अभी हमारा कोई व्यू नहीं है, बट हमें ये लग रहा है कि मार्केट में ना वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, मार्केट या तो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है या बहुत ज़्यादा गिर सकती है, दोनों ही केसेस में मुझे पैसा कमाना है, तो वो कैसे आप कमाओगे, I will just tell you in this strategy. अब इस स्ट्रैटेजी को मैं lottery टिकट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले जब मैंने आपको staddle बताया था, अब staddle के अंदर जब आप लॉन्ग कर रहे थे staddle को, तो आप एट द money options को खरीद रहे थे। अब एट द money options महंगे होते हैं या फिर मुझे ये बताओ out of the money options महंगे होते हैं? आप कहोगे sir out of the money से तो एट द money options महंगे होते हैं और एट द money से इन द money options महंगे होते हैं। तो सबसे सस्ते options कौन से हुए? आउट ऑफ द money हुए। तो अगर हमें lottery खरीदनी है तो हम आउट ऑफ द money की खरीद सकते हैं, आपको खरीद सकते हैं। और अगर वो खरीद सकते हैं तो staddle के अंदर हम क्या करते हैं, अभी हम बाय करने की बात करें, लॉन्ग करने की बात करें, तो staddle के अंदर हम कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन को खरीदते हैं, बट इसे हम खरीदते हैं एट द money पे। बट stangle में हम क्या करते हैं, stangle में हम एट द money पर नहीं खरीदते, हम आउट ऑफ द money के options को खरीदते हैं। अब आउट ऑफ द money का मतलब क्या समझते हैं, अगर निफ्टी यहाँ पे सत्रह तीन सौ एग्जाम्पल, तो अब मुझे बताइए कि अगर मैं सत्रह एक सौ की बात करूं तो अगर मैं पुट ऑप्शन खरीद रहा हूं तो ये क्या होगा, ये इन द money होगा या आउट ऑफ द money होगा? अगर आप बोलेंगे सर पुट ऑप्शन खरीद रहे हैं तो सत्रह एक सौ तो आउट ऑफ द money हुआ, ओटीएम हुआ, वेरी नाइस, आपने बिल्कुल ठीक बोला, ओटीएम हुआ। अगर कॉल होता तो ये इन द money होता। बट अब अगर मैं कॉल ऑप्शन की बात करूं, कॉल ऑप्शन हम कब खरीदते हैं, जब हमें लगता है कि मार्केट बढ़ेगी, बढ़ने से प्रॉफिट होगा। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूं सत्रह पाँच सौ या मैं लिख दूं सत्रह छह सौ, तो ये क्या हो गया, ये ओटीएम ऑप्शन हो गया, out of the money option हो गया। तो अगर आपने यहाँ पे out of the money options को खरीदा तो आपको पैसा कम मिलेगा, आपको पैसा तब मिलेगा जब मार्केट बहुत ज्यादा या तो गिर जाए या बहुत ज्यादा बढ़ जाए। अब बहुत ज्यादा आपको नुकसान इस स्ट्रैटेजी में तभी हो सकता है जब या तो मार्केट साइडवेज रहे या फिर बहुत कम बढ़े। तो अगर मूवमेंट ज्यादा नहीं आया, मार्केट साइडवेज रही, तो आपका नुकसान होगा। अदरवाइज अगर मार्केट में, क्योंकि आपका, आपने सोचा क्या था कि मार्केट में बहुत ज्यादा उथल पुथल हो सकती है, मार्केट बहुत ज्यादा बढ़ सकती है, बहुत ज्यादा गिर सकती है, तो बहुत ज्यादा अगर मार्केट में ऐसा कुछ हो सकता है तो आप इस स्ट्रैटेजी को यूज करके पैसे कमा सकते हो। lottery टिकट में क्यों बोल रहा हूं, मैंने आपको बताया out of the money option सस्ते होते हैं। अभी एग्जांपल देता हूं मैं आपको स्क्रीन पर। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था जब आप staddle बना रहे थे तो आपकी तकरीबन तकरीबन एट द money option जब आपने खरीदे बेचे थे तो आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी थी, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। staddle पे हमारी इन्वेस्टमेंट लग रही थी दस हज़ार तीन सौ तीन, बट अभी हम staddle नहीं सीख रहे, staddle हम लास्ट वीडियो में सीख चुके हैं। आज हम बात कर रहे हैं stangle की। stangle पे हमारा जो प्रीमियम जा रहा है सिर्फ जा रहा है छत्तीस सौ रुपए के आसपास। ऐसा क्यों? क्योंकि यहां पर देखिए सत्रह तीन सौ के आसपास निफ्टी है, तो यहाँ पे सत्रह एक सौ और सत्रह पांच सौ हमने पुट ऑप्शन और कॉल ऑप्शन को यहाँ पे खरीद लिया। आउट ऑफ द money के ऑप्शन सस्ते हैं, तो छत्तीस सौ रुपए हमारी इन्वेस्टमेंट मोटा मोटा लगी है, थ्री सिक्स एट फाइव, तो छत्तीस सौ सैंतीस सौ रुपए के आसपास समझ लीजिए। मैक्स प्रॉफिट यहाँ पे अनलिमिटेड है। अब अगर मार्केट में सच में ऐसा कुछ हो सकता है, मार्केट बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, गिर सकती है, तो आपकी जो मैक्सिमम लॉस होगा एक लॉट के हिसाब से, एक एक लॉट आपने क्योंकि खरीदा है यहाँ पे, तो सिर्फ छत्तीस सौ सैंतीस सौ रुपये के आसपास का होगा। Three six eight five rupees का मैक्सिमम लॉस होगा आपका, और प्रॉफिट आप अनलिमिटेड कमा सकते हो। आप देखो अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गिर जाती है तो भी आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। आपकी इन्वेस्टमेंट थी कितनी, छत्तीस सौ रुपये के आसपास, और आप कमा सकते हो ऑलमोस्ट पचास हज़ार रुपये के आसपास। एंड सिमिलरली अगर मार्केट बढ़ जाती है तो भी आपको सेम दिखेगा कि आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। तो अगर मार्केट पहुंच जाती है अठारह छः सौ तीस तक तो आप बावन हज़ार रुपये कमा सकते हो, और एक्सपायरी पे तो बावन हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये कमा सकते हो। अब यहाँ पे हो क्या रहा है, या पैसा क्यों कमा रहे हो? क्योंकि जब मार्केट यहाँ पे पहुंचेगी, मान लेते हैं हमने अठारह छः सौ तीस की बात करी, तो जो हमने ऑप्शन खरीदा है सत्रह पाँच सौ का, वो उस टाइम पर इन द money हो जाएगा, वो इन द money में चला जाएगा, और जो ऊपर वाला है वो तो जीरो हो जाएगा। तो मेरा गया क्या, मैंने 49 में खरीदा था एक लॉट, एक लॉट मतलब 50, तो 50 इंटू पचास, पच्चीस सौ रुपये का मैंने यहाँ पे पुट ऑप्शन को खरीदा था, और जो मैंने पुट ऑप्शन को खरीदा था वो मेरा पच्चीस सौ का चलो नुकसान हो गया। बट अगर मार्केट बढ़ गई तो मेरा जो यहाँ पे ऑलमोस्ट पच्चीस इंटू पचास, मेरे कुछ भी पैसे नहीं लगे थे, तो वो पैसे यहाँ पे पचास हजार रुपये मुझे कमा के दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप समझ रहे हो कि अगर मार्केट यहाँ पे मान लेते हैं कि बहुत ज्यादा टूट गई तो क्या होगा, सेम होगा। अगर मार्केट टूट गई, मार्केट आ गई मान लेते हैं सोलह हजार सत्तर रुपये पे, तो सोलह हजार पे मार्केट आ गई, मार्केट गिर गई, तो आपका जो यहाँ पे सत्रह एक सौ है ये इन द money में चला जाएगा। इन द money में चला जाएगा तो इन द money के अंदर वैल्यू होती है, इन द money का प्राइस बढ़ जाता है, और इन द money पे जब प्राइस बढ़ जाएगा तो उसके हिसाब से, क्योंकि आपने जो क्वांटिटी खरीदी थी उसका पैसा बढ़ गया, तो यहाँ पे आपको पचास हजार का भी बेनिफिट हो सकता है। बट ऐसा होता मार्केट में कम है, इसीलिए अगर आप यहाँ पर देखोगे प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट सिर्फ अट्ठाईस परसेंट है। सेल करने में प्रोबेबिलिटी ज्यादा थी, सत्तर परसेंट देखी थी आपने, और यहाँ पे आप देख रहे हो सिर्फ अट्ठाईस परसेंट है। ऐसा क्यों है? क्योंकि मार्केट में इतना ज्यादा मूवमेंट, या इतना ज्यादा की भी चलो बात नहीं करते, अगर मार्केट में आपको मूवमेंट नहीं मिला तो ही नुकसान होगा। सत्रह एक सौ पर आपने यहाँ पे already out of the money का ऑप्शन को यहाँ पे जो पुट ऑप्शन है उसे खरीद रखा है, तो अगर मार्केट सोलह नौ सौ अस्सी भी चली जाती है, और ये intraday strategy है, आप इसे एक्सपायरी तक जरूरी नहीं आप होल्ड करो, आप होल्ड कर सकते हो बट जरूरत नहीं है, इंट्राडे में करो इसे, तो आपको पांच हजार, यहाँ पे देख रहे हो ऑलमोस्ट छह हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है आपको, तो आपको सेम डे भी प्रॉफिट हो सकता है।
तो सेम डे भी प्रॉफिट हो सकता है, आपके टाइम में हो सकता है निफ्टी अलग चल रही हो, यहाँ पे प्रीमियम का प्राइस अलग हो। सो आप उस टाइम पे Sensibull पे लॉगिन करके डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, आप जाके उस टाइम पर देख सकते हो कि इस स्ट्रैटेजी की कॉस्ट क्या आ रही है। पैसा तो अनलिमिटेड आप कमा सकते हो, but again you need to have this clear in your mind कि आपको क्या लग रहा है, what do you think कि मार्केट इस वक्त कहाँ जाएगी। मार्केट जरूरी नहीं कि ऊपर जाए नीचे जाए, बट आप इस स्ट्रैटेजी को तब यूज कर रहे हो जब आपको लग रहा है कि मार्केट में कुछ बड़ा हो सकता है। वो किसी स्पेशल इवेंट पर हो सकता है, एग्जाम्पल मैंने दिया था इलेक्शन पर हो सकता है, बजट के टाइम पर हो सकता है। मार्केट में अगर कुछ बड़ा होने वाला है तो उसकी वजह से मार्केट बहुत ज़्यादा गिर सकती है, बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। एंड दोनों ही तरीके से आप पैसा कमाओगे। सो आपको दो स्ट्रैटेजी समझ आ गई है अभी तक। जब हम बात करें कि हमारा कोई व्यू नहीं है, कुछ भी हो सकता है मार्केट में, तो आप staddle और stangle को लॉन्ग कर सकते हो। और शॉर्ट आप कब करोगे दोनों को, जब आपको लग रहा है कि मार्केट रहेगी साइडवेज। तो अब इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा क्या लगा नीचे कमेंट करके बताइए, सवाल है कमेंट्स में पूछिए। इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए लाइक कर सकते हैं। आज ही आप जाके अपना डीमेट अकाउंट खोल सकते हैं अगर अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है आपका, तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लीडिंग ब्रोकर्स के लिंक है। फाइनली फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. You share this video and go self made.